नमस्कार, StudyIQ IAS हिंदी में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं Virad Dubey और एक बार फिर से आपके समक्ष हाजिर हुआ हूं इतिहास की, आधुनिक भारत के इतिहास की क्लास को लेकर के, जो कि बुक बेस्ड है और ये spectrum जो किताब है इसको आधार बना करके हम इसके माध्यम से आधुनिक भारत को कवर करने का प्रयास कर रहे हैं। इस क्रम में यदि अगर आप देखेंगे तो मैंने पहला lecture आप लोगों को कल दिया था और उस पहले lecture में मैंने आपको ये बताने का प्रयास किया कि किस प्रकार से आधुनिक भारत जो है उसके स्रोत हमारे लिए महत्वपूर्ण है। यानी फर्स्ट जो चैप्टर था उसमें हमने आधुनिक भारत के इतिहास के स्रोतों के बारे में बताया था। तो आज के इस अध्याय में मैं आपको पहले तो जो कल चीज़ें मैंने बताई थी, क्या-क्या, किन-किन चीज़ों पर चर्चा हुई थी, उस पर हम एक नज़र डाल लेते हैं। उसकी डिटेल इन्फॉर्मेशन तो आपको वीडियो में ही मिलेगी, लेकिन मैं आपको बता दूं कि कल क्योंकि पहला ही lecture था इसलिए उस उसमें क्या-क्या चीज़ें हमने कवर करी हैं उसको हम आज के lecture में ज़रूर बता देते हैं। दूसरी बात यह भी है कि आज का जो lecture है वो जिस यूनिट का है वो यूनिट एक है और कल वाला भी lecture जो था वो यूनिट एक का था। अब जो न्यू स्टूडेंट हैं शायद उन्हें अभी ये चीज़ पता नहीं चल पा रही होगी कि यूनिट का मतलब यहाँ पर किस संदर्भ में सर ले रहे हैं। तो मैं आपको बता दूं कि एक एक करते हुए अगर आप देखोगे तो तकरीबन दस इकाइयां जो हैं आपको इस किताब में देखने को मिलेंगी, ठीक है, जो कि यहाँ पर आपको ये दिख रही हैं। इन दस इकाइयों में हमने पहली इकाई जो है स्रोत एवं उपागम इसको उठाया है, जिसमें से हमने स्रोत यानी कि सोर्सेज जो हैं वो कवर किए। और जब हम सोर्सेज की बात करते हैं तो सोर्सेज में आप देखोगे स्रोत एवं उपागम की अगर हम बात करें तो आधुनिक भारतीय इतिहास के जो स्रोत हैं उनमें हमने तमाम सारी चीज़ें जो है वो डिस्कस करी हुई हैं। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने आपको पुरालेखीय सामग्री के बारे में बताया हुआ था और किस प्रकार से उसमें नेशनल आर्काइव्स ऑफ इंडिया, तीन प्रेसिडेंसियों के पुरालेख, इसके अलावा न्यायिक निजी पुरालेख और विदेशी जो पुरालेख हैं वगैरह, इन सब के उदाहरण मैंने आपको दिखाए थे, बताए थे। इसके अलावा मैंने आपको यात्रा वृत्तांत वगैरह के बारे में बताया था, समाचार पत्र पत्रिकाओं के बारे में बताया था, वो कैसे इंपॉर्टेंट रोल अदा करते हैं। इसके अलावा मौखिक, सृजनात्मक और चित्रकला वाले जो प्रमाण थे इन सब के ऊपर बहुत विस्तृत चर्चा हुई थी। इस संदर्भ को ध्यान में रखते हुए कि आप इसको प्रीकम मेंस की तरफ ले जा सकते हैं। कुछ इंपॉर्टेंट सोर्सेज थे उनके नाम मैंने लिखे थे, कुछ इंपॉर्टेंट सोर्सेज के प्लेसेस मैंने आपको डिस्क्राइब किए थे, बुक्स, न्यूज़पेपर्स, उनके राइटर्स, उनके पब्लिशर्स, इन सब के नाम मैंने आप लोगों को कल बताए थे। तो ये आपके किसी भी पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो सकते थे।
अब इसी का जो दूसरा भाग है, इसी आधुनिक भारतीय इतिहास का जो दूसरा भाग है, वो दूसरा भाग बेसिकली अगर देखा जाए तो वो उपागम से है, ठीक है। तो चलिए आज वाला जो टॉपिक है वो क्या है उसको हम एक बार फिर आपसे क्लियर कर दें। इकाई एक ही है लेकिन इसी का ये भाग दो है, ठीक है, इसी का ये भाग दो है या अध्याय दो है, और इसी अध्याय दो को हम लोग लेखन और उपागम के रूप में जान रहे हैं। तो जब हम आधुनिक भारत की शुरुआत कर रहे हैं तो आधुनिक भारत को पढ़ते समय, आधुनिक भारत को पढ़ते समय जैसा कि हम सब लोगों को मालूम है कि इतिहास जो है वो किसी न किसी माध्यम से हमारी तरफ व्याख्यात होकर के पहुंचता है, तो हमें ये समझना चाहिए कि किस प्रकार से जो आधुनिक भारत है उसे हमें पढ़ना है। मतलब कई बार लोग जो हैं वो किसी भी history के किसी भी पार्ट को या किसी एक पर्टिकुलर एरिया को किसी एक एंगल से देखते हैं और उसी अनुसार उसका जो है विश्लेषण करते हैं, और उससे दिक्कत ये होती है कि आप इतिहास का जो विस्तृत रूप है उस विस्तृत रूप से पहचान नहीं बना पाते और एक अलग सी इमेज बना करके उसके आधार पर अपना भविष्य आप तय करने लगते हैं। इस मतलब इसको हम बायसनेस की श्रेणी में रख सकते हैं कि आप किसी पर्टिकुलर चीज़ से बायस्ड होकर के काम करने लगेंगे यदि अगर आप इसका सभी जो इसके आयाम है अगर उस पर दृष्टि नहीं डालेंगे। और उसके लिए हमें यह समझना पड़ेगा कि जो इतिहास का लेखन है वो किस प्रकार किया गया है और उस लेखन के जो उपागम हैं यानी जो सोर्सेज हैं, ठीक है, जो भी उसके इस प्रकार के जो सोर्सेज वगैरह हैं वो क्या हैं, ये इंपॉर्टेंटली जब तक हमको पता नहीं चलेगा तब तक हम इसके बारे में विशेष जानकारी जो है वो नहीं ले पाएंगे। तो आज के इस चैप्टर में हम यही समझने का प्रयास करेंगे कि लेखन और उपागम जो है वो किस प्रकार के हैं भारतीय इतिहास के अगर हम बात कर रहे हैं तो, ठीक है। चलिए शुरुआत करेंगे, लेकिन सबसे पहले मैं आपको बता दूं आधुनिक भारतीय इतिहास के लेखन और उपागम में क्या-क्या चीजें हैं जो आज के इस अध्याय में हम कवर करने वाले हैं, उसमें क्या-क्या चीजें शामिल होती हैं उसको अगर हम देखें तो उसमें हम औपनिवेशिक उपागम की बात करेंगे, राष्ट्रवादी उपागम की बात करेंगे, मार्क्सवादी उपागम की बात करेंगे, इसके अलावा अधीनस्थ और उपाश्रित उपागम वगैरह जो हैं, ठीक है, संप्रदायवादी उपागम, कैम्ब्रिज स्कूल और ये तमाम सारे जो नारीवादी उपागम वगैरह जो हैं इनके ऊपर हमारी चर्चा रहेगी, ठीक है। तो मैंने जैसा कि आपको बताया कि उपागम को समझना बहुत ज़रूरी है और उपागम को समझने से पहले हमें इतिहास लेखन को समझना जरूरी है। किसको? जो इतिहास लेखन है उस ले, इतिहास लेखन को समझना जरूरी है। इतिहास लेखन को हम इतिहास लेखन कह लें या हिस्टोरियोग्राफी के नाम से इसको काफ़ी फेम फेम मिलता है। इंग्लिश में आप इसे हिस्टोरियोग्राफी हिस्टोरियोग्राफी शब्द से जोड़ सकते हैं, ठीक है। अब ये हिस्टोरियोग्राफी का मतलब ही है इतिहास लेखन, history मतलब इतिहास और हिस्टोरियोग्राफी मतलब इतिहास लेखन। तो हिस्टोरियोग्राफी जो है वो इतिहास की इतिहास की जानकारी देता है, अर्थात जो इतिहास लिखा गया है, जो इतिहास आपके पास तक पहुंचा है, लिखा है, या फिर जिसे पहुंचाया गया है, ठीक है, जिसे पहुंचाया गया है, कहां तक पहुंचाया गया है, हमारे आप तक, यानी कि पाठक तक या इतिहास के जानकार तक जब तक चीजें पहुंच रही हैं तो वो किस रूप में पहुंच रही हैं, कैसे पहुंच रही हैं, कौन लोग उन्हें पहुंचा रहे हैं, यानी इतिहास की जो ऐतिहासिक व्याख्या है, आप इसको सही तरीके से देखें तो हिस्टोरियोग्राफी क्या है, इतिहास की इतिहास की ऐतिहासिक ऐतिहासिक व्याख्या। अब देखिए चैप्टर में हम आगे बढ़ें उससे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि आज का जो अध्ययन है, आज जिस चीज के बारे में हम चर्चा करने जा रहे हैं, इस पर विचार आपको ज्यादा करना है। मतलब हो सकता है कि आज लेखन सामग्री आपको कम मिले, यानी लिखित जो मटेरियल मैं आपको देता हूं वो हो सकता है कि आज आपको कम मिले, लेकिन यहाँ पर सीखने समझने की चीज़ बहुत मिलेगी, इसलिए lecture को बीच में मिस मत करिएगा, क्योंकि कॉन्सेप्ट है वो शुरू से शुरू होता है और अंत तक आगे बढ़ता चला जाता है। बीच में अगर आप उसे ब्रेक करेंगे तो जो बात मैं आपको समझाना बताना चाह रहा हूँ वो आपको बात समझ में थोड़ी सी कम आएगी। तो उसका रीज़न ये है कि आज हम जो चीज़ बोलेंगे, जो हम आपको समझाएंगे, उसी में ही इस चैप्टर का आनंद है, उसी में ही इस चैप्टर का रस है, क्योंकि आ, हम ये समझने का प्रयास कर रहे हैं कि आधुनिक भारत को किस तरीके से गढ़ा गया है और उसके उपागम जो है वो क्या हैं, किस परिस्थिति में है, ठीक है ना। तो आप इन पॉइंट्स को जरूर ध्यान रखिएगा, इत्मीनान से ध्यान से सुनिए। और क्योंकि मैंने आपको बताया कि ये जो ये जो चैप्टर चल रहा है ये Spectrum की बुक से रेफर्ड है, या उसका हमने थोड़ा सा रेफरेंस लिया है, पर ऐसा नहीं है कि केवल इसी बुक से ही सारी चीज़ें आपको यहाँ पर बताई समझाई जा रही हूँ, लेकिन फिर भी अगर आपके पास में Spectrum है, किताब है, तो आप खोल के बैठ सकते हैं, चीज़ों को समझने का प्रयास कर सकते हैं उसके अनुसार, या फिर इसको पहले सुन लीजिए और उसके बाद किताब में उसको टटोलिएगा, खगोलिएगा, या फिर जिसके पास अगर ये किताब नहीं है तो वो परेशान ना हो कि सर मेरे पास Spectrum बुक है नहीं, अब इसके लिए क्या हमें किताब खरीदनी पड़ेगी। अगर आप इजीली खरीद सकते हैं तो खरीद लीजिए, नहीं खरीद सकते हैं तो मैं आपको उसकी व्याख्याएं बता ही रहा हूं। ऐसा तो है नहीं कि अगर Spectrum की किताब में आधुनिक भारत के कुछ सोर्स लिखे हैं तो वो दूसरी किताब में कुछ और लिखे होंगे, है ना। तो लगभग वैसी ही चीज़ें हैं, आप उसे समझने का प्रयास कीजिए। आप पढ़ाई किसी भी बुक से कीजिए, लेकिन कॉन्सेप्ट एक ही रहेगा, उसी कॉन्सेप्ट को हम आपको समझाने का प्रयास कर रहे हैं, ठीक है। तो जब हम बात करते हैं इतिहास की, ठीक है, इतिहास लेखन की जब हम बात करें और जब हम बात करें इतिहास की, हालांकि इसके ऊपर हमारी थोड़ी चर्चा कल वाले अध्याय में हो चुकी है और आप लोगों का भरपूर उसमें सहयोग भी प्राप्त हुआ और इसी सहयोग को आगे थोड़ा सा बढ़ाइएगा। वास्तविक रूप में इतिहास कैसा होता है, आप मुझे कमेंट्स करके बताइए। क्या इतिहास परिवर्तनीय है?
क्या ये इतिहास परिवर्तनीय है या अपरिवर्तित है? अपरिवर्तनीय। दोनों में से कौन सा सही है, ये सही है या ये सही है? तो मेरे ख्याल से आपको ये आसानी से पहचान हो गई हो जाएगी कि इतिहास जो है वो अपरिवर्तनीय ही होता है। मतलब जो चीज़ बीत गई है आप उसे कैसे बदल सकते हैं। मतलब दो जो चीज़, जैसे मैंने पिछले क्लास में उदाहरण दिया आपको कि 2022 बीत गया है, अब आप उसे चेंज नहीं कर सकते, जो हो गया। चेंज किसमें कर सकते हैं? आगे आने वाला जो भविष्य है, हो सकता है कि आगे आने भविष्य में जो चीज़ों की संभावना है, मान लेते हैं एग्जाम्पल के तौर पर, एक एग्जाम्पल मैं आपको देता हूं कि आगे जो है किसी व्यक्ति के एग्जाम में पास ना होने की संभावना है, भविष्य ये दिख रहा है, उसका जो भविष्य है वो ये दिख रहा है कि वो पास नहीं हो पाएगा, किसी पर्टिकुलर परीक्षा में पास नहीं हो पाएगा, फेल हो जाएगा। तो ये प्रवर्तनीय, ये परिवर्तनीय है। परिवर्तनीय कैसे है? ये यदि ये व्यक्ति ये प्रयास करे, उसे लगता है कि उसका भविष्य जो है इस प्रकार से होने वाला है कि किसी परीक्षा को पास नहीं कर पाएगा, तो ये वो प्रयास करे और प्रयास करके वो अपने भविष्य को बदल सकता है और इस एग्जाम को वो पास कर सकता है। मतलब जो उदाहरण मैं देना चाह रहा हूं वो समझ रहे हैं ना, भविष्य को तो आप परिवर्तन उसमें कर सकते हैं, चेंजेस कर सकते हैं, जो चीज़ अभी नहीं हुई है उसे आप बदल सकते हैं, ठीक है। लेकिन जो चीज़ हो चुकी है, जो इतिहास में जा चुकी है, आप उसे परिवर्तित नहीं कर सकते। तो ये एक अपरिवर्तित चीज़ है जिसे आप बदल नहीं सकते। और ये अपरिवर्तनीय चीज़ जो है ये पीढ़ी दर पीढ़ी, ठीक है, पीढ़ी दर पीढ़ी जो है ये एक दूसरे पर पहुंचती रहती है। जैसे आप बताइए, आपने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बारे में पढ़ा, पर उस उस समय हम में से तो कोई मौजूद नहीं था, आज के समय के जो लोग हैं उनमें से कोई नहीं मौजूद था। तो इतिहास हमारे तक किस प्रकार से पहुंचा? एक के बाद दूसरे, दूसरे के बाद तीसरे, तीसरे के बाद चौथे से ऐसे पीढ़ी दर पीढ़ी पहुंचना शुरू हो जाता है। तो इतिहास को अगर हम प्रथम दृष्टि में देखेंगे, और हम इर्द गिर्द बात कर रहे हैं आधुनिक इतिहास की, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि प्राचीन इतिहास पे नियम लागू नहीं होगा या मध्यकालीन इतिहास पे नियम लागू नहीं होगा। ये प्राचीन और मध्यकालीन दोनों इतिहास पर लागू होगा कि वो भी इतिहास अपरिवर्तनीय है, वो भी पीढ़ी दर पीढ़ी आगे बढ़े हैं। लेकिन आपको मैं जो बताना चाह रहा हूं वो ये है कि इतिहास को आप केवल इतना ही नहीं मान सकते हैं। मतलब आप केवल इतिहास को केवल इसी दृष्टि से ना देखें कि वह एक अपरिवर्तनीय विषय है जिसके बारे में हमें पीढ़ी दर पीढ़ी ज्ञान मिलता रहा है और इस ज्ञान को हमें संजो करके रखना है। केवल इतने तक ही इतिहास सीमित नहीं है, इतिहास इसके आगे भी है, इसकी व्याख्या इसके आगे भी हो सकती है। जैसे इतिहास जो है वो अपने समय की परिस्थितियों की व्याख्या करता है। इतिहास क्या है? अपने समय की जो परिस्थितियां हैं, परिस्थितियां, ठीक है, ये परिस्थितियां जो हैं उनकी व्याख्या करता है।
ठीक है, अपरिवर्तनीय तो है, पर अपरिवर्तनीय कह करके हम इसे रूढ़ी वे में नहीं छोड़ सकते हैं कि ठीक है ये तो ऐसा ही है, ऐसा ही था। ठीक है, तो हम यहां पर यह समझने का प्रयास करेंगे कि ये जो परिस्थितियां हैं उनकी ये व्याख्या करता है, उसके संदर्भ में ये स्पष्टीकरण देता है, स्पष्टीकरण। अब आप कहेंगे सर अल्टीमेटली ये भी तो अगर वो परिस्थितियों की व्याख्या कर रहा है तो परिस्थितियां भी जो बीत गई हैं, परिस्थितियों का स्पष्टीकरण दे रहा है तो परिस्थितियां जो बीत गई हैं, लेकिन इनकी व्याख्या और स्पष्टीकरण से अब लाभ क्या है? क्योंकि ये अपरिवर्तनीय है तो इनसे लाभ क्या है? फिर इनसे लाभ इसी भविष्य के लिए है। क्यों? क्योंकि भविष्य जो है या जो वर्तमान है या जो वर्तमान है उसमें तमाम ऐसी चीजें होती हैं जो रिपीटिटिव होती हैं, यानी कि पुनर्व्याख्यित होती हैं या बार बार आती हैं, सामने आती हैं। तो एक उदाहरण के तौर पर अगर ये समझा जाए कि कोई ऐसा कोई ऐसी घटना जो अतीत में किसी परिस्थिति के कारण घटित हो चुकी है, वही परिस्थिति फिर से यदि अगर वर्तमान में या भविष्य में अगर आ रही हो, तो अगर हमने इतिहास को समझ रखा है तो हम ये समझ सकते हैं कि आगे हमें उसे किस प्रकार से परिवर्तन करना है। लेकिन इस चीज को समझने के लिए इतिहास का सबसे सही विश्वसनीय जो इतिहास है वो विश्वसनीय इतिहास तभी विश्वसनीय होगा जब उसमें तर्क वितर्क किया गया हो, है ना? जब उसमें क्या किया गया हो, जब उसमें तर्क वितर्क किया, अगर तर्क वितर्क नहीं किया गया, स्पष्टीकरण नहीं है, अगर उसमें नवीनता नहीं है, प्रमाणों की कमी है, तो हम ऐसे इतिहास को एक्सेप्ट नहीं कर पाते हैं और हमें ऐसे इतिहास को एक्सेप्ट करने में प्रॉब्लम आती है। तो ऐसे में ही हमको इतिहास जो लेखन हुआ है उस इतिहास लेखन के जो उपागम है उसको समझने की आवश्यकता बनती है। और ये इतिहास लेखन जो उपागम है, ये इतिहास के जो उपागम है उपागम है वो सोर्सेज जो हैं वो सोर्सेज इतिहास के लेखन को ठीक तरीके से समझा सकते हैं। तो मैंने आपको ये समझाने का प्रयास किया कि history जो है वो क्यों इंपॉर्टेंट है। अब जब बार बार यहां पर history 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 या इतिहास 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 शब्द का प्रयोग हो रहा है, तो मेरा आप लोगों से कमेंट सेक्शन में एक प्रश्न है। आप सभी लोग जितने भी लाइव हैं, ये सारे लोग एक आंसर मुझे यहां पर लिख करके दीजिए कि जो वर्ड history है, जो शब्द history है, आप मुझे बताइए जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके कि history जो शब्द है, इस शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया? सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया? मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सब लोग जो है इसका उत्तर सटीक दे पाएंगे। ठीक है, जल्दी से कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए कि history शब्द का जो सर्वप्रथम प्रयोग है वो किसने किया है। ठीक है, फिलहाल मैं आपको बता देता हूं, ये जो शब्द है ये सर्वप्रथम प्रयोग किया गया था हेरोडोटस के द्वारा। किसके द्वारा ये प्रयोग किया गया था? ये शब्द सर्वप्रथम ये प्रयोग किया गया था हेरोडोटस।
कहीं कहीं हेरोडोटस इसको लिखते हैं और प्रोनाउंसिएशन में कहीं कहीं हेरोडोटस बोलते हैं। ये अप टू यू है कि आप कैसा इसको बोल सकते हैं। हेरोडोटस जो है ये एक यूनानी इतिहासकार था और खास बात यह है कि इस यूनानी इतिहासकार को इतिहास का इतिहास का जनक बोला जाता है। क्या बोला जाता है? Father of Indian father of history, ठीक है, फादर ऑफ history जो है वो किसे माना जाता है? वो हेरोडोटस को माना जाता है। अब हेरोडोटस जो है इसने इतिहास को कई तरीकों से वर्णित किया हुआ है और इतिहास को वर्णित करने में सबसे खास बात यह है कि इस व्यक्ति ने इतिहास के कुछ लक्षण बताए हैं। तो ये जो लक्षण है, ये जो बात मैं आपको बता रहा हूं, ये आपको ये समझ विकसित करेगा, ये समझाने का प्रयास करेगा कि इतिहास को हमें किन दृष्टिकोण से देखना चाहिए। यानी वास्तविक रूप से अगर हम देखें तो हेरोडोटस ने इतिहास के तकरीबन चार प्रमुख लक्षण बताए हैं, चार प्रमुख लक्षण। और इन प्रमुख लक्षणों की बात करने के बाद, इन प्रमुख लक्षणों की बात करने के बाद हम आगे बढ़ेंगे और फिर हम ये जानने का प्रयास करेंगे कि उपागम कौन-कौन से हैं और उन उपागमों के क्या पहलू हैं। तो अब मैंने आपको बताया कि आज का जो ये चैप्टर है, आज के इस चैप्टर में हम आपको समझाने वाली बातें थोड़ी ज्यादा रख रहे हैं। इससे इतिहास की जो समझ है वो आपकी बहुत अच्छी तरीके से विकसित हो सकती है, ऐसा मेरा मानना है। इसीलिए मैं फिर से रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि आप लेक्चर को बीच में अगर छोड़ देंगे तो एक तरीके से फिलोसफिकल है आज की ये जो चीजें हैं, अगर ये फिलोसफी बीच में ब्रेक हो जाएगी तो आपको समझ में नहीं आएगी। तो हेरोडोटस कहता है कि चार लक्षण हैं इतिहास के, इनमें से पहला एक लक्षण उन्होंने बताया है, उन्होंने बताया है कि इतिहास जो है वह एक वैज्ञानिक विद्या है। यानी पहली बात वो करते हैं और क्या लिखते हैं, इतिहास जो है वो एक वैज्ञानिक विद्या है। इतिहास एक वैज्ञानिक विद्या है। मतलब इसका क्या हुआ, एक साइंटिफिक चीज है। आप इसको कथा के तौर पर ना लें, इसे एक कला के तौर पर ना लें। जब आप कथा या कला के तौर पर लेते हैं तो ये सीमित होने लगता है, इसमें रूढ़िवादिता ज्यादा आने लगती है, कही सुनी बातें, अंधविश्वास जो है ज्यादा पनपने लगता है। तो अगर हम इसको वैज्ञानिक विद्या के तौर पर लेंगे तो हम ये समझ सकेंगे कि इतिहास का की आलोचना की जा सकती है, यानी आलोचनात्मक है, आलोचनात्मक। और कोई भी इतिहास जो आलोचनात्मक है वो इतिहास बिलीवेबल थोड़ा ज्यादा होता है। मतलब अगर आप इतिहास से तर्क वितर्क या फिर उससे किसी प्रकार की आलोचना उसकी कर सकें, समझ सके। आलोचना का मतलब अच्छा, कुछ लोग आलोचना को निगेटिव सेंस में लेकर के चलते हैं हमेशा। हमेशा आलोचना निगेटिव ही हो ये कोई जरूरी नहीं है, आलोचना समालोचना के रूप में भी हो सकती है। तो अगर हम ये समझ सकते हैं कि ऐसी घटित हुआ तो क्यों हुआ, इसके क्या कारण रहे होंगे, क्या परिस्थितियां रही होंगी, तो हम समझ सकते हैं कि एक वैज्ञानिक विद्या के तौर पर हम इसे देख पा रहे हैं।
इसके अलावा इन्होंने बताया कि इतिहास जो है एक मानवीय विद्या भी है। दूसरा पॉइंट ये जो बताते हैं वो बताते हैं इतिहास जो है वो एक मानवीय विद्या है। मानवीय विद्या का मतलब क्या हो गया यहां पर? इतिहास का दूसरा लक्षण इन्होंने बताया है हेरोडोटस ने कि इतिहास जो है वो एक मानवीय विद्या है। उसका रीजन ये है कि जो हम history पढ़ रहे हैं, आप इतिहास में क्या पढ़ते हैं? आप प्राचीन इतिहास से शुरू करिए और सोचिए कि क्या पढ़ते हैं आप। प्राचीन से लेकर के आधुनिक तक आइए और सोचिए कि आप इतिहास में मुख्य तौर पर क्या पढ़ रहे हैं। आप प्राचीन इतिहास में देख रहे हैं कि मानव कैसा था, उसकी सभ्यता कैसी थी और उस सभ्यता का विकास कैसे हुआ और उसके बाद ये सभ्यता का अंत कैसे हुआ। वस्तुतः इतिहास के तीनों हिस्सों में, चाहे वह प्राचीन हो, चाहे वह मध्यकालीन हो और चाहे वह आधुनिक हो, हम उसमें यही टटोल रहे होते हैं। हाँ या नहीं? अगर हम एक तरीके से देखें तो हम इसमें यही टटोल रहे हैं और कुछ नहीं कर रहे हैं। तो मानवीय विद्या का मतलब यह है जिसमें मानव के कार्यकलाप शामिल हों, मानव के कार्यकलाप या क्रियाकलाप जिसमें शामिल होते हैं, जो जिसमें उनके विकास के बारे में पढ़ा जाता है, जिसमें उनके डेवलपमेंट के बारे में पढ़ा जाता है, उसको आप जो है एक उसको जो है आप किसके रूप में रख सकते हैं, उसको आप रख सकते हैं मानवीय विद्या के रूप में। बात समझ में आ रही है, हाँ या नहीं? इसके अलावा इसको एक तर्क संगत विद्या भी कहा गया है। तीसरा लक्षण बताया गया, इतिहास एक तर्कसंगत तर्कसंगत विद्या है। यानी इतिहास के लक्षणों में एक लक्षण और शामिल है कि यह तर्कसंगत है। तर्कसंगत होने का मतलब ही यही हो गया कि इसमें निष्कर्ष होगा, निष्कर्म होगा, इसके अलावा तथ्य आधारित बातें होंगी। ठीक है, तथ्य आधारित जहां बातें आ जाती हैं उस वहां पर तथ्य आधारित बातें, ठीक है, जहां पर निष्कर्म हो, जहां पर क्या हो, निष्कर्म हो, ठीक, तो तर्क वहीं पर ही काम करेगा। तर्क संगत होने का मतलब यही हो गया कि तथ्य आधारित बातें हैं, तथ्य है, तर्क है, और इसी को आधार बना करके इतिहास को लिखा जाए। इतिहास में बायसनेस ना लाई जाए, इतिहास इस बात से अभिप्रेरित ना हो कि आप किसका इतिहास लिख रहे हैं, उसका आपसे क्या रिलेशन। अगर इस चीज को आ, आप बीच में लेकर के आते हैं तो फिर इतिहास उतना ज्यादा न्यायपूर्वक नहीं होता है जितना उसको न्याय दिया जाना चाहिए। इसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट और महत्वपूर्ण जो लक्षण है, चौथा और अति महत्वपूर्ण लक्षण जो है इतिहास के बारे में हेरोडोटस कहता है, यह एक शिक्षाप्रद शिक्षाप्रद साधन है। साधन का मतलब साधन है, विद्या है, जो भी, वही जो मैं विद्या लिख रहा हूं, शिक्षाप्रद साधन है। और वास्तविक रूप में आप आप सोचिए, आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं, आप UPSC की तैयारी करके प्रशासनिक अधिकारी बन जाएंगे, है ना, प्रशासनिक अधिकारी आप बनेंगे। आप में से कई सारे लोग राज्य स्तरीय प्रशासनिक अधिकारियों की तैयारी भी कर रहे होंगे, सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे होंगे। तो वास्तविक रूप में आप जो प्रशासनिक अधिकारी बन रहे हैं, ये सेवा किसकी करेंगे? समाज की करेंगे। और समाज का परिवर्तन का कालक्रम समय के अनुसार कैसा रहा है, यदि अगर आपको ये स्पष्ट नहीं होगा तो फिर आपको यहां पर एक प्रॉब्लम आने वाली है। तो शिक्षाप्रद साधन होने का आपके एग्जाम में इतिहास का महत्व क्यों है भाई? इसीलिए ही है। इतिहास में कोई, आप तो प्रशासन से संबंधित हैं और इतिहास में जब हम मानवीय विद्या के तौर पर देखते हैं तो हम ये पाते हैं कि मानव के क्रियाकलाप इससे डायरेक्टली जुड़े हुए होते हैं और आप भी मानवों की ही सेवा करने जा रहे हैं, तो निश्चित रूप से आपको ये समझ में आना चाहिए कि इतिहास जो है वो किन किन गुणों को समेटे हुए, किन किन लक्षणों को रखे हुए, अतीत से भविष्य का निर्माण आप कैसे कर सकते हैं। यानी वास्तविक रूप में शिक्षा साधन होने का मतलब ही यही हो गया कि आप अतीत से भविष्य का निर्माण, भविष्य का निर्माण कैसे हो सकता है, या उसकी जानकारी जो है आपको वो इस साधन से मिलती है। वो साधन कौन है? इतिहास है। मेरी बात आप सब लोगों को स्पष्ट हो रही है यहां तक? अब देखिए, ये कोई ऐसी चीज नहीं है कि आप इसको जो है आप ऐसा पढ़ें लिखें। अब देखिए, ये जो हेरोडोटस हैं या फिर दूसरे हिस्टोरियंस का नाम आएगा, कहीं कहीं ना कहीं थोड़े बहुत ये फिलोसॉफिकल भी होते हैं। समाज को पढ़ते हैं, सीखते हैं, समझते हैं और उसी से समाज की चीजों को अनुसंधान के रूप में सामने लाते हैं। यही तो होता है history शब्द का अर्थ। अब देखिए, यहां पर एक पॉइंट और मैं आपको बता देता हूं। जो आप history शब्द पढ़ते हैं, history का मतलब ही अनुसंधान है। history को अनुसंधान ही समझना चाहिए। history का जो अर्थ है उसका मतलब ही है अनुसंधान। ठीक है, इस चीज को हमें यह समझना है। वास्तविक रूप में अगर आप देखेंगे तो history क्या है? एक खोज है। वास्तविक रूप में इतिहास क्या है? एक प्रकार से एक खोज है, एक गवेषणात्मक अध्ययन जो है। गवेषणात्मक अध्ययन का मतलब हो गया गवेषणा करना। गवेषणा से समझते हैं ना आप में से तमाम सारे लोग जो हिंदी मीडियम के हैं। खोजना, अनुसंधान के लिए आना जाना, आगे उसमें जीना, बढ़ना आगे। तो वास्तविक रूप में इतिहास जो है वो क्या है वो मैंने आपको बताया, उसके लक्षण जो हैं वो किस प्रकार से हैं वो मैंने आपको बताया, समझाया, और उम्मीद करते हैं कि आपको ये पॉइंट समझ में आ गया होगा। अब हम आगे जो है बढ़ेंगे और आगे बढ़ते हुए समझने का प्रयास करेंगे कि जो इतिहास के जो उपागम हैं, इतिहास लेखन जो है या इतिहास लेखन के जो उपागम है उसके कुछ मीडियम्स हैं, उसके कुछ संप्रदाय हैं, कुछ स्कूल्स हैं, यानी कुछ विशेष प्रकार हैं जिनको हमें यहाँ पर समझना होगा। अब उन विशेष प्रकारों की ओर यदि अगर हम बढ़ेंगे, अगर हम इतिहास के जो उपागम हैं, इतिहास का जो लेखन हुआ है, अगर हम उसके संप्रदायों की बात करें, इतिहास लेखन के संप्रदाय बेसिकली, अगर हम इसके संप्रदायों की बात करें तो कई विस्तृत संप्रदाय हैं इसके, और उन्हीं संप्रदायों यानी उन्हीं विचारों यानी उन्हीं स्कूल के आधार पर यानी उसी डेवलपमेंट के आधार पर इतिहास को लिखा गया है, और इसी वजह से एक प्रकार के इतिहास से दूसरे प्रकार के इतिहास में अलग-अलग विभिन्नता देखने को मिलती है। जैसे कि मैं आपको बोल के बताऊं तो जैसे कि मार्क्सवादी, उपनिवेशवादी जो इतिहास लेखन है, मार्क्सवादी उप, उप इतिहास लेखन है, इसी तरीके से राष्ट्रवादी इतिहास लेखन है, इसी तरीके से संप्रदायवादी इतिहास लेखन है, कैम्ब्रिज स्कूल इतिहास लेखन है, ठीक है। तो तमाम सारे जो ये उपागम हैं, जो अप्रोचेज हैं, ये अप्रोचेज आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं। और इन्हीं अप्रोचेज के ऊपर जैसे मैंने आपको बताया, जैसे मैंने आपको बताया कि भाई मार्क्सवादी है, मार्क्सवादी उपागम है, कई जगहों पर नारीवादी उपागम भी आपको देखने को मिलेगा, लेकिन ये नारीवादी उपागम आपको बहुत बाद में देखने को मिला, बहुत देर में चेंजेस आए जब समाज में जब नारी का स्थान फिर से रिकॉग्नाइज किया गया तब ये आया। इसी तरीके से संप्रदायवादी उपागम आपको मिलेगा, संप्रदायवादी उपागम। इसी प्रकार से आपको राष्ट्रवादी उपागम मिलेगा, राष्ट्रवादी उपागम। और इन सब इन सब उपागमों के आधार से अगर आप इस दृष्टि से अगर आप इतिहास को देखेंगे तो आपको ये इतिहास अलग-अलग तरह से नजर आएगा, एक ही समय का इतिहास। समझ में आ रही मेरी बात? तो इन्हीं अप्रोचेस की हम चर्चा करने वाले हैं, और सबसे पहले जिस अप्रोच की हम चर्चा कर रहे हैं वो अप्रोच होगा हमारा मार्क्सवादी। ठीक, सबसे पहले मार्क्सवादी। अगर हम वास्तविक रूप में देखें तो सबसे पहले हमें जिस उपागम की चर्चा करनी चाहिए वो उपागम जो है हमारा औपनिवेशिक उपागम होना चाहिए, क्योंकि हमारा जो इतिहास है उसमें औपनिवेशिक उपागम का बहुत महत्वपूर्ण योगदान है। पर यह औपनिवेशिक उपागम है क्या, कैसे उसका योगदान है, उसको समझने से पहले हमें मार्क्सवादी विचारधाराओं पर समझना पड़ेगा। क्या आपने कार्ल मार्क्स का नाम सुना है? मुझे उम्मीद है कि आप सबने कार्ल मार्क्स का नाम सुना हुआ है। और जब कार्ल मार्क्स का नाम आपने सुना हुआ है तो उसके जो विचार हैं उसी विचार को उस विचार से प्रेरित जो समाज है उसको मार्क्सवादी समाज बोला जाता है। ठीक है, तो ऐसा होता है कि अलग-अलग समय पर विभिन्न दार्शनिकों का प्रभाव जो है, मार्क्स, कार्ल मार्क्स जो है ये दार्शनिक हैं। और आप बताइए कि कार्ल मार्क्स कहाँ के दार्शनिक हैं, क्योंकि बहुत फेमस नाम है तो आप नाम जरूर बता सकते हैं कि कहाँ से बिलोंग करते हैं। और मैं समझ पाता हूं कि सभी लोग इनका नाम जरूर जानते होंगे और ये जरूर जानते होंगे कि कहाँ से बिलोंग करते हैं। तो मैं आपको ये बता रहा था कि जो इतिहास है उस पर दार्शनिकों का प्रभाव पड़ता है और बहुत अलग-अलग तरीके के दार्शनिक हैं। तो वर्तमान जो युग है, जो आधुनिक भारत का जो समय है, आधुनिक समाज जो है, उस पर जिस दार्शनिक का सबसे ज्यादा प्रभाव आपको देखने को मिलता है, यह कहना गलत नहीं होगा कि अगर उसमें नाम लिया जाए कार्ल मार्क्स का। तो वर्तमान युग जो है उसमें इतिहास लेखन जो हो रहा है वो कार्ल मार्क्स का उनके ऊपर स्पष्ट प्रभाव दिखता है। यानी वर्तमान समाज जो है, वर्तमान जो इतिहास है उसको लिखने वाले जो इतिहासकार हैं वो मार्क्सवादी विचारधारा से प्रेरित हैं थोड़ा सा। कार्ल मार्क्स जो हैं इतिहास को एक दर्शन के रूप में देखते हैं और उस दृष्टिकोण से एक प्रबुद्ध विचारक माने जा सकते हैं। इनको नैतिकता का समर्थक माना जाता है कार्ल मार्क्स को, नैतिकता का इनको हम समर्थक मान सकते हैं। नैतिकता का समर्थक मतलब इतिहास का नैतिकता से सीधा संबंध है। जहां कहीं इतिहास या समय में या काल में या समय में जो पीछे बीत गए हैं उसमें जहां कहीं नैतिकता का हनन होते हुए हमें दिखता है वहां इतिहास उथल पुथल होता हुआ दिखाई देता है। इसके अलावा कार्ल मार्क्स को हम सामाजिक विचारधारा का एक बहुत ही कह सकते हैं प्रकांड जो अनुयायी है वो समझते हैं। सामाजिक विचारधारा का मतलब क्या है यहां पर? सामाजिक विचारधारा, विचारधारा का कार्ल मार्क्स को सामाजिक विचारधारा का हम अनुयायी मान सकते हैं, प्रबल अनुयायी मान सकते हैं। प्रबल अनुयायी मानने का मतलब यही हो गया कि जो समाज है, समाजवादी विचारधारा का मतलब समझ रहे हैं या सामाजिक विचार का मतलब समझ रहे हैं, जो समाज है उस समाज के जो नैतिक मूल्य हैं, जो नैतिक मूल्य होने चाहिए, उस विचारधारा को जो फॉलो करे उसे हम सामाजिक विचारधारा के अंतर्गत रख सकते हैं। ठीक है, परंतु एक जो विशेष चीज है जो अन्य इतिहासकारों से कार्ल मार्क्स को अलग करती है वो है इसका वैज्ञानिक दृष्टिकोण। वैज्ञानिक दृष्टिकोण यानी कार्ल मार्क्स ने जो इतिहास लेखन किया है उसमें वैज्ञानिक अप्रोच रखी है। अभी थोड़ी देर पहले ही मैंने आपको बताया कि इतिहास जो है वो एक वैज्ञानिक विद्या है, और जब ये इतिहास एक वैज्ञानिक विद्या है, आपने हेरोडोटस के संदर्भ में इस चीज को पढ़ा था, और जब ये इतिहास एक वैज्ञानिक विद्या है तो उसे आलोचनात्मक दृष्टि से देखा जा सकता है और हमेशा उसके लिए तत्पर रखा जा सकता है। और इसी चीज को फॉलो करने का जो काम किया है वो कार्ल मार्क्स ने किया है। और यही कारण है कि आधुनिक समाज के जो लेखक हैं, यानी आधुनिक काल में जो लेखक आपको दिखाई देते हैं, ये लेखक जो है वो कार्ल मार्क्स से प्रेरित होते हैं, क्योंकि आप भी हर चीज जो है प्रेजेंट टाइम में हर चीज का क्यों, कब, कहां, कैसे वाला जो अर्थ है वो खोजने का प्रयास करते हैं। जो इन तर्कों पर आगे बढ़ेगा उसी को तो हम बोलेंगे कि ये भाई एक वैज्ञानिक दृष्टिकोण रखने वाला व्यक्ति है। अब देखिए इनके, इनका जब इतिहास, जब ये इतिहास लेखन करते हैं तो बोलते हैं कि इतिहास में कुछ विशेष तत्वों का समावेशन है, यानी इतिहास लिखते समय कुछ विशेष तत्व हमें ध्यान रखने चाहिए, महत्वपूर्ण तत्व इतिहास लेखन के महत्वपूर्ण तत्व क्या हैं। और जब हम कार्ल मार्क्स के इतिहास लेखन की बात करते हैं तो उसके महत्वपूर्ण जो टर्म्स हैं या तत्व हैं वो क्या हो सकते हैं। पहला और जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है मूलभूत आर्थिक नियमों और उद्देश्यों के अनुरूप जो घटनाएं हैं उनकी गति को इतिहास के तौर पर देखा जाना चाहिए।
मतलब क्या है? मूलभूत आर्थिक नियम का मतलब यहां है, क्या अर्थ है मूलभूत आर्थिक नियम? आप इतिहास में जब देखते हो, जैसे आपने एग्जाम्पल के तौर पर औपनिवेशिक भारत में वायसराय के कार्यकाल को पढ़ा, तमाम सारे वायसराय पढ़े होंगे, वायसराय के बारे में पढ़ा होगा, तो ये वायसराय भारत क्यों आए, या इसको छोड़िए तो बहुत दूर की बात हो गई। अगर आप इतिहास पढ़ रहे हैं तो आपने देखा कि यूरोपीय भारत आए। यूरोपीय भारत क्यों आए? उनको अपने आर्थिक नियमों को जस्टिफाई करना था ना। एक तो सरवाइव करना था अपने ही यूरोप में, अन्य आर्थिक उपनिवेश जो थे उनसे ऊपर उठना था, उनके कुछ आर्थिक उद्देश्य थे जिसको पूरा करना था, और उसी आर्थिक उद्देश्य को पूरा करने के अनुरूप एक घटना घटित होती है कि यूरोपीय जो हैं वो पश्चिम से पूर्व की ओर आते हैं। तो इतिहास लेखन में अगर आप आधुनिक भारत में इस चीज को देख पा रहे हैं तो इसमें स्पष्टता है। भाई जब आप देखते हैं कि भाई यूरोप जो है पंद्रहवीं शताब्दी में, सोलहवीं शताब्दी में यूरोप के जो लोग हैं वो पश्चिम से पूर्व की ओर आए, तो पश्चिम से पूर्व की ओर क्यों आए? आपने आलोचनात्मक दृष्टिकोण रख लिया। मैंने आपको बताया कि वैज्ञानिक दृष्टिकोण है, तो वैज्ञानिक दृष्टिकोण सबसे पहले आपको क्या कहेगा कि क्यों आए। और एक अच्छा स्टूडेंट जब अभी अगला चैप्टर जो हम पढ़ेंगे वो अगला चैप्टर क्या होगा? अगला चैप्टर होगा भारत में यूरोपियों का आगमन। और जैसे ही मैं भारत में यूरोपियों का आगमन करूंगा या पढ़ा रहा हूंगा तो आप में से तमाम सारे स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जो मुझसे तुरंत पूछ बैठेंगे, सर यूरोपीय भारत आए ही क्यों? जब ये इतने उन्नत थे तो इतने गरीब देश में क्यों आए, या इतने उनके हिसाब से इतने पिछड़े देश में वो क्यों आए? तो ये जो क्यों है ये तर्कसंगत है, और इसी क्यों का अर्थ जब हम ढूंढेंगे तो हमें पता चलेगा कि वास्तविक रूप में अगर भारत आर्थिक रूप से कमजोर था या गरीब था तो सच में उन्हें व्यापार करने, क्योंकि व्यापार तो सीधे आर्थिक लाभ के ऊपर ही डिपेंड करता है, और जब भारत पिछड़ा हुआ है तो आप वहां से व्यापार करने क्यों आ रहे हैं? इसका मतलब यहां पर कुछ उन्नत आर्थिक उद्देश्य रहे होंगे उनके। तो मूलभूत आर्थिक नियमों का मतलब यही हो गया कि सबसे पहला जो तत्व आपको मिलता है इतिहास में वो है मूलभूत आर्थिक नियम, और मूलभूत आर्थिक नियमों से साधे जाने वाले जो उद्देश्य हैं, है ना, ऑब्जेक्टिव्स जो हैं, वो इतिहास लेखन में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। भाई आप इतिहास में सब कुछ नहीं लिखते ना, इनफैक्ट उसमें भी जो अति महत्वपूर्ण होते हैं आप उनको याद रखते हैं। अभी मैं आपसे कह दूं कि महत्वपूर्ण वायसरायज, जितने भी वायसराय हैं वो सारे भारत के लिए महत्वपूर्ण हैं। वायसरायज हों, गवर्नर जनरल्स हों, गवर्नर हों, ये सब भारत में आते हैं। क्या आपको सारे वायसरायज याद होते हैं या आपको मालूम है कि सारे वायसरायज की सेम इंपॉर्टेंस भारत में रही है? नहीं, अलग अलग इतिहासकारों, अलग अलग वायसरायज जो हैं, अलग अलग जो आ, आ, जिनको कह सकते हैं आपकी भारत में गवर्नर जनरल रहे हैं, उनके उनमें में से कुछ इंपॉर्टेंट थे बहुत ज्यादा। अब आप वॉरेन हेस्टिंग्स का नाम लेंगे, लॉर्ड डलहौजी का नाम लेंगे, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये इतिहास में अक्सर इनका नाम चलता रहता है, है ना। तो पहला वाला पॉइंट है आपको, जो पहला तत्व मैंने समझाने का प्रयास किया, तो महत्वपूर्ण तत्वों में पहला तत्व यही है, इतिहास इसीलिए लिखा जाता है। भाई मानव के विकास का मतलब किससे है? आर्थिक और सामाजिक विकास से है। उसमें भी सबसे पहले आर्थिक आ जाता है, समाज बाद में डेवलप करता है। वो कहते हैं ना कि पैसा सबसे पहले जेब में होगा तभी हम सभ्य होना शुरू होंगे ना। जहां पैसे की कमी हो जाती है, जहां अर्थ होना, अर्थविहीन जो समाज है वो उसमें कई जगहों पर ऐसा देखा जाता है कि वो जो है सभ्यता विहीन भी होने लगता है। हालांकि ये पूरी तरीके से स्पष्ट नहीं है, इसको एकदम से स्पष्ट नहीं माना जा सकता है, लेकिन कई बार ऐसे देखने को मिलता है, है ना। इसके अलावा दूसरा है, दूसरा जो तत्व हमको देखने को मिलता है इतिहास में, जो दूसरा तत्व हमको देखने को मिलेगा वो दूसरा तत्व क्या है? ये एक द्वंद्वात्मक प्रक्रिया है और उसके माध्यम से समाज में जो उस अनुरूप जो घटनाएं घटित होती हैं, जो विचार आते हैं, उस विचार का विकास है एक तरीके से। द्वंद्वात्मक प्रक्रिया का मतलब क्या हो गया यहां पर? मैंने बताया कि एक द्वंद्वात्मक जो प्रक्रिया है, जो द्वंद्वात्मक प्रक्रिया है उसके अनुरूप विचारों का विकास है, कि अनुरूप विचारों का विकास। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि एग्जाम्पल के तौर पर आप किसी ऐसे समाज में रह रहे हैं, मान लेते हैं कि आप समाज में हैं और आप नारी हैं, ठीक है, स्त्री हैं, और नारी वो कंडीशन में है जिस कंडीशन में ये आगे बढ़ना चाहती है, ये आगे जाना चाहती है, लेकिन उसके बावजूद भी ये आगे नहीं बढ़ पा रही। इसके अंदर वो गट्स हैं, इसके अंदर वो क्षमता है कि वो आगे बढ़ सकती है, तो वो आगे बढ़े या ना करे, बढ़े, वो पढ़ने बाहर जाए ना जाए, वो अपने आप को समाज के सामने अपने विचारों को रखे या ना रखे, ये क्या है? एक द्वंद्वात्मक प्रक्रिया है। और इस प्रक्रिया के माध्यम से उस समय जो विचार उत्पन्न होगा, उस विचार का विकास जो है वो इतिहास में लिखा जाता है। अब ये केवल नारी के तौर पर नहीं देख सकते हैं, समाज में एक वर्ग के तौर पर देख सकते हैं, एक जाति के तौर पर देख सकते हैं, एक संप्रदाय के तौर पर देख सकते हैं, और इन सब लोगों का जो डेवलपमेंट है उसका क्रमिक जो अध्ययन है वो भी इतिहास में हमको देखने को मिलता है। तो इतिहास में दूसरा तत्व ये भी है। और तीसरा सबसे तीसरा और सबसे महत्वपूर्ण तत्व जो हमें आधुनिक भारत में भर भर के मिलता है, आधुनिक भारत का इतिहास जब आप पढ़ेंगे तो तीसरा वर्ग सबसे ज्यादा इसमें मिलेगा, और वो वर्ग क्या है? वर्ग संघर्ष। वो जो तत्व है वो क्या है? वर्ग संघर्ष।
एक तरीके से ये जो तीसरा तत्व है दूसरे तत्व का अग्रगामी है, आगे चलने वाला है, उसको ले लेकर के चल रहा है। वर्ग संघर्ष का मतलब यह हुआ कि वर्ग संघर्ष के रूप में उस समय जो भी सक्रियता है, उस समय जो भी चीजें चल रही हैं, उसको हम इस रूप में देख सकते हैं कि एक वर्ग जो है वो उच्च हो रहा है किसी भी परिस्थिति में, ज्ञान की स्थिति में, धर्म की स्थिति में, समाज की स्थिति में, आर्थिक स्थिति में, और दूसरा जो है वो निम्न वर्ग हो रहा है। तो उसको हम शोषक और शोषित समाज के रूप में देख सकते हैं। तो एक शोषक वर्ग है, एक शोषित वर्ग है। शोषक और शोषित वर्ग जो है वो जब आमने सामने होते हैं तो उसका जो रिजल्ट निकल करके आता है, पॉजिटिव रिजल्ट जो निकल करके आता है, वो होता है साम्यवाद। जहां एक शोषक है, जहां एक शोषित समाज है, उसको बराबर करने के लिए क्या करेंगे आप, एक साम्यवाद समाज लेकर के आएंगे। तो साम्यवाद की ओर बढ़ने के लिए भी इतिहास का अध्ययन जो है वो किया जाता है। और जब हम कार्ल मार्क्स के विचारों की बात कर रहे हैं, कार्ल मार्क्स के इतिहास के तत्वों की बात कर रहे हैं, तो उसका जो तो समाज, उसका तो जो समाज है, उसके समाज का आधार जो है वो विचार है ही नहीं, वो भौतिक पदार्थों को लेकर के आधार मान करके चलते हैं। तो ओवरऑल हमको यहां पर क्या समझ में आया, ओवरऑल हमको यह समझ में आया कि मार्क्सवादी जो विचार हैं उससे आधुनिक समाज का इतिहास क्यों प्रेरित है, क्योंकि हमको इस तरीके के जो तत्व हैं उसके विचार में देखने को मिलते हैं मार्क्सवाद के। उन उनके जो गुण हैं मार्क कार्ल मार्क्स के, वो जो गुण हैं, जो गुण मैंने आपको यहां पर लिखाए हैं, सामाजिक विचारधारा को मानने वाले हैं, वैज्ञानिक दृष्टिकोण रखते हैं, समाजवादी विचारधारा वाले हैं, इन गुणों को आज हम सब लोग एक्सेप्ट करते हैं। और यही कारण है कि आधुनिक इतिहास के जो रचनाकार हैं उसमें ज्यादातर लोग आज के समाज में मार्क्सवादी मिलते हैं। पर ऐसा जरूरी नहीं कि मार्क्सवादी ही मिले, कुछ इनसे अलग भी हो सकते हैं, जैसे कि मैंने औपनिवेशिक विचारधारा वाले लोगों को भी बताया है। तो हम औपनिवेशिक जब उपागम को पढ़ रहे होंगे तब हम औपनिवेशिक या राष्ट्रवादी जो हैं अलग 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 हैं, उनके विचार थोड़े से इनसे डिफरेंट हैं, लेकिन उन उनका भी इतिहास गढ़ने में एक विशेष योगदान। तो हम मार्क्सवाद की जब हम बात कर रहे हैं तो मार्क्सवाद जो है वो मानव सभ्यता और समाज को हमेशा जो है, मैंने आपको बताया, दो वर्गों में तौल करके देखेगा, है ना। कार्ल मार्क्स में एक चीज और आपको देखने को मिलेगी, समाज जो है वो दो वर्गों में है। मार्क्स के अनुसार अगर हम देखें तो समाज जो है वो दो वर्गों में, एक तो मैंने बताया शोषित या शोषक, और दूसरा कौन सा है, शोषित। तो शोषित वो है जिसका शोषण करने वाले लोग जो हैं वो शोषक कहलाते हैं, यानी एक व्यक्ति जो है वो डिप्राइव्ड है और एक व्यक्ति उसके ऊपर अपना अधिकार करके रखा है। साधन संपन्न जो वर्ग है वो उन लोगों पर कंट्रोल करना चाहता है जो उत्पादन साधनों पर, जो उत्पादन के साधन हैं उन पर, है ना। बात को समझिए, शोषित समाज कौन है? ये उत्पादन के साधन है, इनको हम उत्पादन का साधन मानते हैं। अब आप कोई भी उत्पादन देख लीजिए, कोई भी उत्पादन देख लीजिए, फैक्ट्री में काम करना हो, ठीक है। इसके अलावा आपको राजा जो है या जो उस समय के राजसी जो लोग हैं या प्रशासनिक जो लोग हैं उनकी नौकरी करनी हो तो भी यही समाज है, फसल उगानी हो तो भी यही समाज है, व्यापार में जो निम्न व्यापारी है, निम्न वर्ग का जो व्यापारी है, निम्न व्यापारी वर्ग, निम्न व्यापारी वर्ग जो है वो भी यही है, क्योंकि यही सामान को उठा करके ले जा रहा है, समाज तक पहुंचा रहा है। ये सब कौन लोग हैं? ये सब वो लोग हैं जिनको हम लोग उत्पादन के साधन के तौर पर मानते हैं। यही तो उत्पाद हैं, यही तो उत्पादन कर रहे हैं, वास्तविक रूप में उत्पादन यही कर रहे हैं। आपका घर कौन, आप घर नहीं बना रहे हैं, आप तो घर बनवा रहे हैं। घर बना कौन रहा है? लेबर मिस्त्री वाले जो लोग हैं। तो ये जो लोग हैं ये कौन है? ये उत्पादन के साधन है, और इन उत्पादनों के साधनों पर जो अपना अधिकार करता है, जो अपना अधिकार कर रहा है, उसको बोल रहे हैं हम शोषक। कार्ल मार्क्स उन्हें शोषक कह रहे हैं, और शोषक इन पर जो है अपना अधिकार करके रखना चाहता है। यह बात स्पष्ट हो गई होगी मेरे ख्याल से, इनका इनसे क्या रिलेशन। अब जब ये शोषित समाज जगेगा, जब इस शोषित वर्ग के अंदर जागरूकता आएगी, तब वो जागरूकता जो है इस वर्ग संघर्ष को क्या करेगा और बढ़ाएगा। इस वर्ग संघर्ष को तब तक बढ़ाएगा, तब तक उसके लिए जमीन तैयार करेगा जब तक कि यह समाज वर्ग विहीन ना हो जाए। यानी इनके बीच में जो डिस्प्यूट्स हैं वो तब तक नहीं होंगे जब तक ये जागरूक नहीं होंगे। और जब ये जागरूक होगा तो जागरूक होकर के अपना हक इनसे मांगेगा, और जब इनसे अपना हक मांगेगा तो समाज कैसा तय होगा? वो समाज होगा वर्ग विहीन समाज। वर्ग विहीन समाज, जो वर्ग विहीन समाज है, बेसिकली ये वर्ग विहीन समाज ही क्या है? ये वर्ग विहीन समाज ही साम्यवाद है। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं? साम्यवाद। तो आपको साम्यवाद समझना है तो यहीं से निकल करके आएगा। देखिए साम्यवाद भी आपको स्पष्ट हो रहा है, यहीं से साम्यवाद स्थापित होगा। बात समझ में आ रही है मेरी, हाँ या नहीं? तो वर्ग संघर्ष जो है वो आवश्यक हो जाता है। क्यों आवश्यक हो जाता है? क्योंकि ये चीज हमें लेकर के आनी है, साम्यवाद लेकर के आना है। तो यहां पर ये आ, एक तरीके से अपनी भूमिका सही तरीके से निभाना शुरू करता है। तो भारतीय इतिहास के लेखन में इतिहासकार जो है उनका महत्वपूर्ण योगदान इसीलिए। दूसरी बात यह है कि औपनिवेशिक या संप्रदायी जो साम्य साम्यवाद है, संप्रदायवाद है या संप्रदाय है या जो उपागम है, उसकी तरह अगर हम देखें तो मार्क्सवादी जो इतिहासकार हैं वो भी मतलब थोड़ा बहुत आपको जो उपनिवेशवादी जो इतिहासकार अभी आपको देखने को मिलेंगे ना, वो उपनिवेशवादी इतिहासकार भी आपको इसी का युद्ध करते हुए दिखाई देंगे। तो कुछ उसमें से उपनिवेशवादी ऐसे होंगे जो शोषक समाज का समर्थन कर रहे होंगे, कुछ उपनिवेशवादी होंगे जो शोषित समाज का समर्थन कर रहे होंगे, और इसको सम, इसके समर्थन के आधार पर आधुनिक भारत का गठन या आधुनिक भारत का जो जो इतिहास है वो गठित किया जाता है, लिखा जाता है। राष्ट्रवादियों के समान अगर हम देखें तो एक समानता काल मार्क्सवादी और राष्ट्रवादियों के बीच में भी दिखाई देती है। जैसे कि राष्ट्रवादी जो हैं वो विभिन्न वर्गों के बीच में जो अंतर्विरोध है, उस विभिन्न वर्गों के बीच में अंतर्विरोध को वो शांत करना चाहते हैं और शांत करके समाज को उन्नत की ओर ले जाना चाहते हैं, राष्ट्र की कल्पना करना चाहते हैं, उसमें जाति वर्ग के आधार पर पहचान ना हो इसकी कल्पना करना चाहते हैं। और ये कल्पना भी हमको किसमें मिलती है? इनमें मिलती है, मार्क्सवादी विचारधाराओं में। तो मार्क्सवादी इतिहास जो है वो क्या है ये आपको समझ में आ गया होगा। यानी मार्क्सवादी जो उपागम है वो कैसा है, उसके इतिहास लेखन की दृष्टि कैसी है, ये आपको स्पष्ट हो गई होगी। तो ये ये काफी इंपॉर्टेंट है। आपको कभी कार्ल मार्क्स के ऊपर या मार्क्स के ऊपर या मार्क्सवादी विचारधारा के ऊपर, उपागम के ऊपर लिखने के लिए आए तो इन सब चीजों का आप इस्तेमाल करके उस पर अच्छा एक लेख लिख सकते हैं। ठीक है, अब इसके आगे अगले पॉइंट पे अगर हम देखें तो दूसरा हमको नारीवादी जो विचारधारा है या नारीवादी जो उपागम है उसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना चाहिए। नारीवादी उपागम की जब हम बात करें तो ये थोड़ा आधुनिक इतिहास में या आधुनिक भारत में ये थोड़ा ज़्यादा बाद में आया है, बहुत ज़्यादा बाद में हम कह सकते हैं आया है। तो ये इसके बारे में थोड़ी सी चर्चा मैं ज़रूर आपसे कर लेना चाहूँगा। देखिए, प्राचीन भारत से अगर हम शुरू करें तो प्राचीन भारत और मध्यकालीन भारत में लिंगभेद संबंधी जो इतिहास है उसकी एक, एक बहुत ही महत्वपूर्ण खामी रही है। तो महत्वपूर्ण खामी क्या रही है उसको अगर हम समझें तो आप देखोगे, या मेरा आपसे एक यहां पर इसको बताने से पहले एक छोटा सा प्रश्न है, आप कितनी स्त्रियों का नाम जानते हैं सामान्यतः? अब एकदम इसी बात पे उतारू ना हो जाइए सर मैं तो कई सारे नाम जानता हूं। सामान्यतः अगर आप देखेंगे तो आप बैलेंस की जब हम बात करें तो प्राचीन भारत में, प्राचीन भारत में और प्राचीन भारत में भी वैदिक युग को छोड़ दीजिए, वैदिक काल को छोड़ दीजिए, उसके बाद का जो प्राचीन इतिहास है उसमें आप स्त्रियों का कितना योगदान देखते हैं, योगदान जो है वो कितना देखते हैं इतिहास में? कौन सी स्त्री है जिसको आप अच्छी तरीके से जानते हैं, जिसने इतिहास, जिसने, जिसका समाज पर प्रभाव रहा हो, इतिहास लेखन पर प्रभाव रहा हो, इतिहास में इसकी इंपॉर्टेंस रही हो। दूसरा, यही प्रश्न आपको हम आधुनिक मध्यकालीन भारत के लिए भी पूछ सकते हैं। अगर हम मध्यकालीन भारत की बात करें तो कब आपको यह देखने को मिलता है कि समाज में स्त्रियों के बारे में बात की गई? तो यही मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि प्राचीन और मध्यकालीन भारत जो है वो लिंगभेद संबंधी जो इतिहास है उस इतिहास की एक महत्वपूर्ण खामी यह है कि स्त्रियों को जितना तवज्जो दिया जाना चाहिए था इतिहास में उतना नहीं मिला। हां, इसका उत्तर देते समय आप कुछ चीजों को भूल सकते हैं, थोड़ी देर छोड़ सकते हैं, वो एक्सेप्शन है इस मामले में। जैसे तमिल साहित्य की बात करें तो तमिल साहित्यों में अच्छा खासा योगदान है महिलाओं का।
प्राचीन एवं मध्यकालीन समय में भी दक्षिण भारत में जो कुछ अभिलेख हैं उनको छोड़ दिया जाए तो महिलाओं के इतिहास के विषय में व्यापक जो अन्वेषण है वो हमको नहीं देखने को मिलता है। और ये व्यापक अन्वेषण जो है वो औपनिवेशिक और उत्तर औपनिवेशिक जो काल है उसमें हमको देखने को मिलता है। यानी जब हमारे देश में अगर हम देखें तो ये जो औपनिवेशिक शासन है, औपनिवेशिक और उत्तर औपनिवेशिक, और विशेषतः उत्तर औपनिवेशिक, उत्तर औपनिवेशिक ये जो काल है, इस काल में आपको ये जो समाज है, ये जो आधुनिक भारत है, उसका इतिहास में महिलाओं के इतिहास का विषय जो है आपको देखने को मिलता है। तो मैं आपको ये समझाने का प्रयास कर रहा हूं कि आप ये चीज खोजोगे इनको छोड़ करके, या दक्षिण भारतीय जो इतिहास है, दक्षिण भारत का जो इतिहास है, मध्यकालीन हो या फिर प्राचीन हो, उसको छोड़ दिया जाए दक्षिण भारत वाले इतिहास को। अब सामान्यतः की बात की जाए तो स्त्रियों का जो आ, उसके उनके विषय में जो हम जो अध्ययन करते हैं या अन्वेषण करते हैं वो बहुत कम देखने को मिलता है। और ये इसकी उसकी भूमिका बढ़ती है। भूमिका बढ़ती कब है? जब हम औपनिवेशिक समय में आते हैं, जब हम उत्तर औपनिवेशिक काल में चलते हैं। तो बाद के कालों में यह संभव हो पाया है। और बेसिकली अगर हम देखेंगे तो सेवेंटीज का जो दशक है, सत्तर का जो दशक है, उसमें महिला आंदोलन जो है वो होने शुरू हुए और महिलाओं से संबंधित तमाम सारे अध्ययन जो थे वो शुरू होने शुरू हो गए। तो इसके लिए उत्तर औपनिवेशिक जो शासनकाल है वो थोड़ा हमको ज्यादा देखने को, इसका प्रभाव देखने को मिलता है, क्योंकि सत्तर के दशक में ऐसे तमाम सारे कारक आए सामने जिन कारकों ने महिला आंदोलन को प्रवोक किया, बढ़ाया, आगे ले आगे लेकर के चले। अब उस कारक में कुछ, कुछ कारक लिखना चाहेंगे, जैसे कि आप बलात्कार लिख सकते हैं, बलात्कार। इसके अलावा आप जो समाज में नारियों को जो घरेलू हिंसा झेलनी पड़ती है, घरेलू हिंसा, ये भी एक कारक था। नारी का दूसरे तरीके से शोषण, जैसे दहेज इत्यादि में, शिक्षा आदि में, और कुछ रूढ़िवादी प्रथाएं जो अभी भी व्यापक थीं भारतीय संविधान के लागू होने के बाद भी, कुछ जगहों पर सती सिस्टम वगैरह, पर्दा प्रथा, पर्दा आप इसमें जोड़ सकते हैं, पर्दा, हालांकि इन सब टर्म्स को आप घरेलू हिंसा में भी रख सकते हो। तो वो इन सब के खिलाफ जो है एक आंदोलन, एक रूप लेना जो है वो शुरू करता है सेवेंटीज के दशक में। और तब हम देखते हैं कि इतिहास के विषय में महिलाओं को थोड़ा योगदान देखने को मिला। इसमें हम कुछ प्रमुख लेखकों के नाम जो फीमेल्स ओरिएंटेड जिन्होंने लेख लिखे हैं उनके हम कुछ नाम ले सकते हैं, जैसे एक बी आर नंदा का नाम आप ले सकते हैं, Indian women from Parda to modernity, ये उनकी किताब है जिसमें उन्होंने स्त्रियों की दशाओं के बारे में बात की है, बी आर नंदा।
बी आर नंदा ने किताब लिखी है जिसका नाम है Indian women, Indian women from Parda to modernity, modernity, ठीक है, Indian women from Parda to modernity. इसमें उन्होंने बताने का प्रयास किया है कि महिलाओं का इतिहास जो है पर्दा प्रथा से लेकर के मॉडर्निटी तक कैसा रहा है, किस तरीके के समाज से वो इतिहास सामने आया। वरना इतिहास में महिलाओं की दशा के बारे में कोई लिखता ही नहीं या लिख, लिखना शुरू ही नहीं करता था, था ही नहीं। मसलन पूरा का पूरा इतिहास जो है आपको आ, मार काट, व्यापार, आर्थिक लाभ, राजस्व लाभ, इन्हीं व्यापकता से भरा हुआ देखने को मिलता है, और खासकर आधुनिक भारत का इतिहास। लेकिन हाँ, उसमें जब हम महिलाओं की दशा की बात करते हैं तो महिलाओं को समाज सुधारक कंडीशन में लेकर के आया जाता है। हालांकि बीच में राष्ट्रवादी जो उपागम है उसमें भी इनका उल्लेख मिलेगा आपको। रमाबाई पंडिता का या पंडिता रमाबाई का नाम लिख सकते हैं। The high caste the Hindu women, the high caste Hindu women, ये रचना जो है वो रमाबाई पंडिता की है। High caste Hindu women, Ramabai Pandita या पंडिता रमाबाई। अब आप देखिए, नाम से देखिए, हाई कास्ट हिंदू विमेन। आपको मालूम है कि एक तो समाज जो है वो उच्च वर्ग और निम्न वर्ग में तो विभाजित है ही, उसमें भी लैंगिक विभाजन है। माने जैसे समाज में आर्थिक या अर्थविहीन जो मानव है, जो गरीब है, जिसके पास रुपया पैसा नहीं है, जिस प्रकार से वो हीन भावना से ग्रसित है, उसी प्रकार से उच्च वर्ग में महिलाओं, उच्च वर्ग में, धनाढ्य वर्ग में, पढ़े लिखे संभ्रांत परिवारों में महिलाओं का भी वही कंडीशन है। तो वो अर्थ भी वहां पर काम नहीं आ रहा है। इसके बारे में उन्होंने बहुत अच्छी तरीके से लिखा है। और इतना ही नहीं, आप लोगों ने एक बहुत ही फेमस नाम सुना होगा, कैथरीन मेयो की Mother India, Mother India, Catherine Mayo, Catherine Mayo की मदर इंडिया। इसी तरीके से वी सी लॉ जो हैं उनकी किताब है विमेन इन बुद्धिस्ट लिटरेचर। और इसी तरीके से जे बी हॉनर हैं, उनकी किताब है विमेन अंडर प्रिमिटिव बुद्धिज्म।
ये वो किताबें हैं, ये वो आधुनिक इतिहासकार हैं जिनकी रचनाएं जो हैं वो कहीं ना कहीं नारीवादी उपागम को समक्ष लाती हैं और तब जाकर के हमको एक उपागम के रूप में नारीवादी उपागम भी देखने को मिलता है, जो लैंगिक भेद को भी सामने लेकर के आता है, है ना। अदरवाइज तो हमको कहीं ना कहीं अगर देखें तो ये गायब होता हुआ ही दिखाई देता है। यानी कि इससे पहले का जो आधुनिक भारत है, इससे पहले का जो प्राचीन भारत है, वो नारी उपागम के इर्द गिर्द तो कहीं फिट बैठता ही नहीं है। ठीक है, अब आइए सबसे महत्वपूर्ण उपागम की बात कर लेते हैं, जो कि है औपनिवेशिक, औपनिवेशिक उपागम। जो सबसे महत्वपूर्ण उपागम है वो यही है, औपनिवेशिक उपागम। अब ये सबसे महत्वपूर्ण क्यों है, उसका क्या कारण है? औपनिवेशिक उपागम को समझने से पहले हमें समझना पड़ेगा कि इसका मीनिंग क्या है, औपनिवेशिक उपागम का क्या मतलब है, क्या मायने हैं इसके। औपनिवेशिक उपागम का मतलब है कि औपनिवेशिक शासन के दौरान जो भी उपनिवेश देश हैं उनका इतिहास। मतलब औपनिवेशिक जो उपागम है उसका मतलब क्या है, जो भी औपनिवेशिक देश हैं जिनके ऊपर किसी दूसरे देश का उपनिवेश स्थापित हुआ है, यानी जैसे भारत में औपनिवेशिक शासन ब्रिटिशर्स का है और भारत वो औपनिवेशिक देश है जिसका इतिहास उन ब्रिटिशर्स के द्वारा लिखा जा रहा है। तो किसी औपनिवेशिक शासक देश के लोगों के द्वारा उस दौरान होने वाली घटनाओं के बारे में उस देश के ऊपर लिखा जाने वाला इतिहास जिसके ऊपर उस उपनिवेश का शासन है। इसको अत्यंत साधारण शब्दों में ऐसे समझिए, अगर हम ब्रिटिश की बात करते हैं और हम बात करते हैं भारतीयों की या भारत की, तो भारत जो है ये वो औपनिवेशिक देश है, ये औपनिवेशिक देश है जिसके ऊपर ब्रिटिश उपनिवेश का शासन है। ये उपनिवेशिक शासक है, औप औपनिवेशिक, इनको हम क्या बोलेंगे, औपनिवेशिक शासक बोलेंगे। और ये उस शासक के द्वारा शासित राष्ट्र है या देश है। अब इस देश का इतिहास दो तरीके के लोग लिखेंगे। एक तो इस देश के जो लोग हैं, यहां के जो लोग हैं वो लिखेंगे, दूसरा ये लोग भी लिखेंगे, मतलब जिनके ऊपर शासन हो रहा है वो भी लिखेंगे। लेकिन जब ये लिखेंगे तो इनका जो लेखन है वो लेखन कहीं ना कहीं राष्ट्रवादी विचार से प्रेरित होगा, क्योंकि जब ये लिखना शुरू करेंगे तो ये इनके अगेंस्ट सबसे पहले लिखना शुरू करेंगे। कोई भी व्यक्ति, कोई भी देश अपने ऊपर दूसरे का शासन चलते हुए नहीं देख सकता, ये कभी ना कभी उसका विरोध करता ही है। तो औपनिवेशिक देशों के इतिहास से संबंधित जो जानकारी है वो हमको इसमें एक तो देखने को मिलती है, और दूसरा औपनिवेशिक विचारधारा कैसे थी और उसने देश को कैसे प्रभावित किया, इनके बारे में भी हमें इसके बारे में पता चलता है। यानी दो चीजें, एक तो जैसे मान लेते हैं, जैसे मान लेते हैं कि आपने किसी ब्रिटिश इतिहासकार, जैसे मान लेते हैं लॉर्ड मैकाले का नाम लेते हैं, उसने भारत के बारे में क्या इतिहास लिखा, एक तो ये बात, और दूसरा उसके इतिहास लेखन से भारतीयों पर क्या प्रभाव पड़ा या दूसरे समाज के जो वर्ग हैं उन पर क्या प्रभाव पड़ा, ये दूसरी बात। ये दो विशेष अर्थ हमें निकालने चाहिए या ये दो विशेष अलग-अलग तत्व निकालने चाहिए औपनिवेशिक उपागम के। तो औपनिवेशिक जो उपागम है वो अधिकारियों द्वारा जब लिखा जाता है, जैसे ब्रिटिश अधिकारियों द्वारा लिखा गया, तो वो उनके ही हित में कहीं ना कहीं रहा होगा। देश के बारे में लेखन करना शुरू करेंगे तो वो क्या करेंगे, वो अपनी जो, जब इनके द्वारा लिखा जाएगा तो ये स्वयं की जो संस्कृति है, स्वयं की संस्कृति, स्वयं के जो मूल्य हैं, इनको बढ़ा करके ही बताएंगे और जिस जगह पर वो शासन कर रहे हैं उसे घटा करके उसकी संस्कृति और उसके मूल्य को घटा करके प्रदर्शित करेंगे। तो जो औपनिवेशिक उपागम है, इसीलिए मार्क्सवादी जो उपागम है वो औपनिवेशिक उपागम की तरह दिखने के बावजूद भी मार्क्सवादी जो उपागम है वो औपनिवेशिक उपागम से श्रेष्ठ दिखाई देते हैं। क्यों? क्योंकि ये वाली जो बायसनेस है वो मार्क्सवादी जो जिनको आप बोल सकते हैं उपागम जो है उसमें देखने को नहीं मिलते हैं, वो स्पष्ट होते हैं वहां पर। अब जैसे इनमें से कुछ आप नाम ले सकते हो, नाम में जैसे आप जेम्स मिल का नाम ले लीजिए, माउंट स्टुअर्ट्स का नाम ले लीजिए, या माउंट स्टुअर्ट एल्फिंस्टन का नाम ले लीजिए, विंसेंट स्मिथ का नाम, इनके ऊपर आगे चर्चा करेंगे हम, लेकिन ये नाम बहुत इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि इन लोगों ने उस समय के जो भारतीय समाज को जो चित्रित किया है वो कैसा चित्रित किया है? वो एक अवरुद्ध समाज के रूप में चित्रित किया है, वो एक पिछड़ी सभ्यता के रूप में चित्रित किया है। सांस्कृतिक दृष्टि से सबसे निकृष्ट संस्कृति जो हो सकती है उस रूप में इन्होंने चित्रित किया है। और इसके बदले अपने ब्रिटेन को या अपने कंट्री को उन्होंने एक उत्कृष्ट समाज, एक विकसित समाज, एक प्रौद्योगिकी से युक्त समाज के रूप में प्रदर्शित किया है। तो ये कुछ आ, ये अंतर है, ये महत्वपूर्ण अंतर है औपनिवेशिक उपागम और जो का, जो मार्क्सवादी उपागम है उसमें। कुछ एग्जाम्पल्स मैं आपको यहां पर दूं, जैसे लॉर्ड मैकाले जो है उसने किताब लिखा, एडिनबरा रिव्यू करके एक किताब लिखा लॉर्ड मैकाले ने। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जरा देखिए इसके बारे में समझिए। लॉर्ड मैकाले के बारे में अगर हम जानें तो इसने एडिनबरा रिव्यू ये एक रचना लिखी, और लॉर्ड मैकाले की जो एडिनबरा रिव्यू है इसमें उसने रॉबर्ट क्लाइव जैसे तमाम सारे जो ब्रिटिश इंडियन जो महारथी हैं।
उनके इतिहास का एक संकलन जो है वो तैयार किया। साथ ही साथ अगर हम लॉर्ड मैकाले की बात करें तो इतिहास लेखन में ऐसा नहीं कि इसका महत्वपूर्ण स्थान नहीं है, महत्वपूर्ण स्थान है, क्योंकि इसकी जो शैली है, इसके इतिहास लेखन की जो शैली है, वो इतिहास लेखन की शैली जो है वो साहित्यिक है, और जब साहित्यिक है तो इसको आप खुद के पढ़ने के लिए भी रख सकते हैं, और जो उस समय की जो एजुकेशन कल्चर है उस एजुकेशन कल्चर में इसको इन्वॉल्व किया गया, स्कूलों में पढ़ाया जाना शुरू किया गया, लॉर्ड मैकाले के विचार वगैरह जो है वो पढ़ाए जाना शुरू किए। तो जब वो विचार लेकर के आएगा तो वो रॉबर्ट क्लाइव और उस तरह, तरह के जो शासक हैं जो भारत में आए हैं, जो, जो इंडियन, जिनको ब्रिटिश इंडियन के रूप में जाना जा सकता है, तो उन, उनके ऊपर कहीं ना कहीं बढ़ा चढ़ा करके वर्णन करता हुआ देखने को मिलता है। तो उसका प्रभाव भी हमारे ऊपर वैसा ही पड़ेगा। ब्रिटिश इंडिया के जो देसी लोग हैं उन देसी लोगों की अवधारणा को खराब करने में इसका बहुत महत्वपूर्ण योगदान है, उतना ही महत्वपूर्ण जितना जेम्स मिल का महत्वपूर्ण योगदान है। बाद में तमाम सारे जो वायसराय हैं और उनकी पसंद के जो प्रशासन हैं उनके इतिहास जो है वो लिखे गए। जैसे सर हेनरी मैन की बात कर लें तो हेनरी मैन जो है वो एक न्यायिक इतिहासकार हुआ करते थे। सर हेनरी मैन ये न्यायिक इतिहासकार थे, और हम इनके विचारों की अगर हम थोड़ी सी बात करें तो ये भारत की जो गवर्नर गवर्नर जनरल की जो परिषद है इसके विरोधी सदस्य थे। भारत की गवर्नर जनरल के गवर्नर जनरल की जो परिषद है, परिषद, उसके विरोधी सदस्य थे। तो स्वाभाविक सी बात है कि इनका जो जो लेखन है वो लॉर्ड मैकाले जैसे लोगों के लेखन से थोड़ा सा भिन्न होगा। इनकी एक कृति है जिसका नाम है एंशिएंट लॉ। इन्होंने इनकी जो रचना है इसका नाम है एंशिएंट लॉ, यानी कि प्राचीन लॉ, ठीक है। सन 1861 में ये ये प्रकाशित किया गया था, और इसमें उस समय उन्होंने भारतीय ग्रामीण जो समुदाय है, भारतीय जो ग्रामीण समुदाय है, ग्रामीण समुदाय, उसका इन्होंने वर्णन किया था इसमें। जबकि इनको आप देख रहे हैं तो ये कैसा वर्णन कर रहे हैं, ये अपने, जैसे मैंने आपको बताया कि एडिनबरा रिव्यू जो है उसमें उन्होंने तमाम ऐसे शासकों को रिव्यू किया है कि कैसे उन्होंने कंपनी शासन को यहाँ पर स्टैब्लिश किया, कैसे कंपनी शासन अच्छी तरीके से यहाँ पर फल फूल पाया, ये चीज़ इन्होंने एडिनबरा रिव्यू में लिखा हुआ है। उसके दूसरी तरफ अगर आप देखोगे तो हेनरी मैन जो है वो क्या कर रहा है, जैसे यहाँ पर जब हेनरी मैन की बात करते हैं तो सर हेनरी मैन जो है वो भारत का जो ग्रामीण समाज है उस ग्रामीण समाज का वर्णन करते हुए हमको यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। इसी में हमको कुछ एक दो नाम और याद रखने होंगे हमको, जिससे समझ विकसित होगी कि किस प्रकार से ये जो औपनिवेशिक उपागम है वो कितना हमारे लिए लाभकारी और रहा है और कितना अहितकारी रहा है। जैसे कि मॉरगेल्ड हैं, 1920 में इंडिया एंड डेथ अकबर, ये एक रचना लिखी। मैं यहां पर नाम लिख देता हूं मॉरलैंड का, Morland, India and death Akbar, India and death Akbar, ये एक रचना लिखी उन्होंने। और इसमें उस समय के जो तत्कालीन समाज था 1920s के समय में, जो उस समय उनका जो तत्कालीन समाज रहा होगा उसकी आर्थिक स्थिति का इसमें उन्होंने परीक्षण किया है। आर्थिक स्थिति का परीक्षण। अब आप यहां पर देख पा रहे होंगे या आपस में तीनों चीजों को कनेक्ट कर पा रहे होंगे कि लॉर्ड मैकाले का इतिहास लेखन कैसा है, सर हेनरी मैन का इतिहास लेखन कैसा है, और अब जो नाम हमने यहां पर लिखा मोरलैंड, इसका इतिहास लेखन जो है वो कैसा है। इसका इतिहास लेखन जो है वो आर्थिक स्थिति उस समय देश की कैसी थी इसके ऊपर है, यानी तत्कालीन आर्थिक स्थिति के बारे में इसने लिखा है। बाद में इन्होंने एक और रचना लिखी है अकबर टू औरंगजेब, 1923 में प्रकाशित हुई, और उसमें उन्होंने मध्यकालीन भारत में किस तरीके का आ, समाज रहा था उसके बारे में डिस्कशन किया। तो हम उसको वहां पर छोड़ देते हैं, उसकी उसकी कोई खास जरूरत नहीं। इसके अलावा एक नाम आपको और देखने को मिलेगा जो इनसे थोड़ा और ज्यादा पहले की है, और वो एक डिफरेंट टाइप की जो चीज है वो औपनिवेशिक शासन में दिखाई देती है या दिखाने का प्रयास करते हैं। ऐसे तीन रूप तो मैंने आपको औपनिवेशिक शासन के दिखाए कि औपनिवेशिक शासन में किस किस तरीके की किताबें आपको मिल रही हैं, किस किस सोच के साथ लेखन हमको देखने को मिल रहा है। इसी तरीके से एक लेखन आपको मैं और याद दिला देता हूं, चार्ल्स ग्रांट का है, और चार्ल्स ग्रांट जो है वो बोलते हैं observation of the state of society among the जो एशियाटिक ऑब्जर्वेशन है, एशियाटिक ऑब्जर्वेशन ऑफ इंडिया। ये किताब में, ये जो पुस्तक है, इसमें उन्होंने ईसाई धर्म के बारे में या ईसाई धर्म का गुणगान करने की स्थिति में होते हुए इस चीज को लिखा है, क्योंकि उस समय उन्होंने ये बताया कि भारत में जो आदिम धार्मिक आस्थाएं हैं, जो अंधविश्वास है, अगर उससे भारत को बाहर निकलना है तो ईसाई धर्म को अपनाना होगा। और इसके बारे में वो अपनी उस किताब में लिख रहे हैं जिसको हम लोग observation on the state of society के रूप में जानते हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो हमको ये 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 तीसरी चीज हो गई जो मैंने आपको, चौथी चीज हो गई जो मैंने आपको बताई, जिसमें आपको जो धार्मिक जो धार्मिक कह सकते हैं कि प्रोपोगंडा है या फिर धार्मिक जो विचार हैं उसको कैसे लागू करने की जो बात है उसको अपने पुस्तक के माध्यम से रखी जा रही है। इसके अलावा आपको मैंने पीछे कुछ नाम लिए थे जिसमें हमने जेम्स मिल का नाम लिया था। हिस्ट्री ऑफ ब्रिटिश इंडिया नाम की उसने किताब लिखी जेम्स मिल ने। अब जेम्स मिल जो है ये सबसे ज्यादा कंफ्यूज करने वाले लोगों में से हैं। जेम्स मिल का नाम लिख लीजिए इनमें से एक। 1917 की इनकी एक रचना है, 1917 की एक रचना है जिसका नाम है history of British India, history of British India. अब ये मैंने थोड़ा सा इंग्लिश में ही लिख दिया, थोड़ा सा फ्लो में मुझे याद नहीं, आप इस तरीके से लिख सकते हैं history of, history of the British India, British India. अब ये जो किताब है, इस किताब में उन्होंने कई सारी चीजों का वर्णन किया है और ये बताने का प्रयास किया है कि किस तरीके से ये वाली जो बेसिकली किताब है ना, इसमें तकरीबन छह खंड है। जो पहला, दूसरा और तीसरा जो खंड है, यानी प्रथम तीन खंड जो है, इस प्रथम तीन खंड में प्राचीन और मध्यकालीन जो भारत है, मध्यकालीन भारत, इसको उन्होंने लिखा है जेम्स मिल ने। और जो लास्ट के तीन अध्याय हैं, अंतिम तीन अध्याय, अंतिम तीन जो खंड हैं, उन अंतिम तीन खंडों में केवल और केवल भारत में अंग्रेजों की चर्चा के बारे में ही लिखा है। भारत में अंग्रेज, भारत में अंग्रेज, और वो भी सारे के सारे जो टॉपिक्स आप देखोगे तो उसमें आपको सब में अंग्रेजों का ही गुणगान होते हुए देखने को मिलता है। तो ये एक अलग रूप है। देख रहे हैं आप, औपनिवेशिक शासन में आप इतिहास लेखन किस किस तरीके से हो रहा है आप समझिए। लॉर्ड मैकाले का व्यू अलग है, हेनरी मैन का व्यू अलग है। इसके अलावा मैंने आपको दिखाया कि मॉरलैंड का व्यू अलग है, चार्ल्स ग्रांट का व्यू अलग है, और यहां पर जेम्स मिल का व्यू तो बिल्कुल ही अलग है। 1840 में H N H H Wilson ने एक रचना लिखी। 1840 में एच एच विल्सन ने एक रचना लिखी और एच एच विल्सन जो है वो अपनी किताब को वो फिर भारतीयों के सपोर्ट में थोड़ा सा लिखना शुरू करता है। एल्फिंस्टन की किताब आई, वो एल्फिंस्टन जो है वो प्रशासनिक। अच्छा एक चीज और मैं आपको बता दूं, ये जो जेम्स मिल नाम का व्यक्ति है ना, ये कभी भारत नहीं आया था, ये कभी भारत आया नहीं, तब भी भारत की दशाओं का वर्णन कर रहा है। तो भारत की दशाओं का वर्णन कैसे कर रहे हैं? यहां से जाने वाले जो अंग्रेज हैं उनसे भारत को सुना और सुन करके भारत का इतिहास लिखा, और वो बहुत फेमस रहा, बहुत लंबे समय तक फेमस रहा ये इतिहास। ये भी बात आपको मैं बता दूं, ये माफ कीजिएगा 1917 नहीं है, 1817 है ये, 1817, इसको मैं सुधार देता हूं। जेम्स मिल की जो किताब है ये 1817 1818 में प्रकाशित हुई, 17-18 में प्रकाशित हुई, और 1840 तक जो है ये बहुत सारे इसके एडिशंस आए, बहुत बिकी ये किताब, बहुत ज्यादा, और बहुत चाही गई इस किताब को, जबकि जिस व्यक्ति ने इस किताब को लिखा वो भारत कभी आया ही नहीं।
मैंने आपको बताया कि 1840 में एच एच विल्सन जब इस किताब के ऊपर टिप्पणी लिखते हैं, इस किताब के ऊपर उन्होंने क्रिटिकली जब इस बुक को जब रिव्यू किया, तब जाकर के थोड़ा सा कंट्रोल हुआ। एल्फिंस्टन की मैं बात कर लूं तो एल्फिंस्टन जो है वो भारत में आए थे, वो प्रशासनिक अधिकारी थे, रहे भी थे यहां पर, और उन्होंने किताब लिखी थी history of Hindu and modern India. ठीक है, उनकी किताब जो है एल्फिंस्टन की किताब की बात करें, एल्फिंस्टन की जो किताब है, ये मैंने बताया कि प्रशासनिक, भारतीय प्रशासनिक अधिकारी थे, भारतीय प्रशासनिक जो है ये अधिकारी थे, और इनके द्वारा जो बुक लिखी गई है वो है history, माफ कीजिएगा, history of the Hindu and Mohammedans, Mohammedans, Mohammedan India. ठीक है, history of the Hindu and Mohammedan India, ये किताब लिखी है जो हिंदू और मुसलमानों क्या के तौर पर हम इस भारत को देख रहे हैं, इनकी दृष्टिकोण से अगर देखें तो उसके बारे में इन्होंने बताया है। History of the British power, history of the British power in the East, ये किताब भी इन्हीं की है। History of the British power, British power in the East, in the East, ये जो किताब है ये किताब भी इन्हीं की है, ये रचना भी इन्हीं की है, इन द ईस्ट. तो ये आप देख सकते हैं कि औपनिवेशिक जो शासकों द्वारा लिखी गई जो किताबें हैं वो कितना ज्यादा जो है इस समाज को मैनिपुलेट कर रही हैं, और इसका बहुत मतलब विपरीत प्रभाव समाज के ऊपर पड़ रहा है। और यही कारण है कि समाज, भारतीय समाज को आगे चल करके जब ये राष्ट्रवादी भावनाओं से प्रेरित हुआ तो इनका जवाब देने के लिए राष्ट्रवादी उपागम भारत में आने शुरू होते हैं। और जब ये उपागम आने शुरू होते हैं तो स्वाभाविक सी बात है उनका एकमात्र कार्य रहेगा, जो राष्ट्रवादी उपागम आएंगे उनका कार्य क्या रहेगा, राष्ट्रवादी जो उपागम होंगे इन उपागमों का काम क्या रहेगा अब आगे चल करके, इनका एक ही काम रहेगा। सबसे पहला और महत्वपूर्ण काम होगा कि औपनिवेशिक शासन या औपनिवेशिक जो उपागम है उसका ये प्रत्युत्तर दे। ये क्या करें, औपनिवेशिक उपागम का ये क्या करेंगे, प्रत्युत्तर देंगे। अब इसको भी अगर आप किसी एक पक्ष में झुके बगैर देखें तो जब हम औपनिवेशिक औपनिवेशिक उपागमों की बात करते हैं तो हमेशा हम ये ध्यान ना रखें कि इन्होंने जो भी लिखा वो भारत विरोधी ही लिखा या उपनिवेश का साथ देने के लिए ही लिखा, ये कोई जरूरी नहीं है। अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले दिखाया, इनमें से कुछ उदाहरण मैंने आपको यहां पर दिए थे अलग अलग तरीके के, जैसे सर हेनरी मैन का उदाहरण मैंने आपको दिया है ना। तो ये हमें ध्यान रखना होगा कि जो राष्ट्रवादी उपागम है, आप जब उसे पढ़ रहे होंगे तो मैंने आपको बताया कि औपनिवेशिक उपागम का प्रत्युत्तर दे रहे होंगे, पर जब हम प्रत्युत्तर देने की स्थिति में आते हैं तो ये संभावना बढ़ने लगती है कि जिन लोगों ने हमारे ऊपर शासन किया, अगर उनमें से कुछ ने हमारे ऊपर ठीक तरीके से भी बर्ताव किया, तो क्योंकि हम उपनिवेशवाद के खिलाफ हैं तो हम उसकी भी जो विरोध है वो करना शुरू कर देते हैं। तो राष्ट्रवादी उपागम पढ़ते समय में भी हमको हमें हमें इतिहास का स्टूडेंट बने रहती है। इतिहास का मतलब जो वास्तविक रूप में अच्छा या बुरा जो घटित हुआ है वैसा ही एक्सेप्ट करना चाहिए, क्योंकि आपके विचार होने से इतिहास तो नहीं बदलेगा। एग्जाम्पल के तौर पर एक व्यक्ति है जो कि बहुत बुरा है, पर इसके बारे में अच्छा लिखा गया, तो आज का मानव जब इसके बारे में पढ़ रहा है तो वो जो अच्छा लिखा गया वही पढ़ रहा है, तो इसके बारे में इसका जो प्रतिबिंब बन रहा है वो कैसा बन रहा है, एक अच्छा प्रतिबिंब बन रहा है। ठीक है, अब हम इसका उल्टा कर लेते हैं कि एक व्यक्ति है जो कि बहुत अच्छा है और जो इसका इतिहास लिखा गया वो बहुत बुरा लिखा गया, और जिस व्यक्ति ने इसका इतिहास पढ़ा वो बुरा वाला ही इतिहास पढ़ा, तो इसने इसकी छवि कैसी बना ली, बुरी छवि बना ली। अब अगर आप इस आपने इसकी बुरी छवि बना ली, या ये अच्छा व्यक्ति था, आपको ये पता भी चल रहा है किसी सोर्स से, फिर भी आपने इसकी छवि बुरी बना ली, तो आपके आपके द्वारा इसकी अच्छी या बुरी छवि बना लेने से इसकी जो वास्तविकता थी इतिहास में वो तो चेंज नहीं होने वाली है। यानी वास्तविक इतिहास को आप मैनिपुलेट कर सकते हैं, समाप्त नहीं कर सकते हैं, यानी उसे परिवर्तित नहीं कर सकते हैं, उसे छेड़ सकते ही नहीं है, बदल सकते ही नहीं है। हाँ, आप किसी को बताते समय कुछ और बता दीजिए तो वो एक अलग बात है। तो जो राष्ट्रवादी उपागम है वो सबसे पहले तो औपनिवेशिक जो उपागम है उसका प्रत्युत्तर देता है। और प्रत्युत्तर क्यों देता है? क्योंकि आप देखोगे कि अधिकतम जो उपन जो औपनिवेशिक उपागम है वो हमारे राष्ट्र के बारे में कैसी तीखी आलोचना वाले जो जो किताबें हैं वो प्रस्तुत करते हैं।
तो जो झूठी निंदा करी गई है, जो हमारे देश की झूठी निंदा करी गई है, उस झूठी निंदा का ये विरोध करते हैं। अब इसमें कई सारे राष्ट्रवादी लेखकों का नाम आ जाएगा, उनके बारे में हम जब पढ़ रहे होंगे तब उनकी किताबों के बारे में भी आपको बताएंगे। जैसे 19वीं शताब्दी या 19वीं शताब्दी के अंत के आसपास आप देखोगे दादा भाई नौरोजी का नाम आएगा, रानाडे का नाम आएगा, गोपाल कृष्ण गोखले जी का नाम आएगा। इसी तरीके से 20वीं शताब्दी में आप के टी शाह जी का नाम ले सकते हैं, वी सी काले जी का नाम ले सकते हैं, डी आर गाडगिल का नाम ले सकते हैं। तो ये तमाम सारे राष्ट्रवादी सुधारक हैं और जब हम इनके बारे में पढ़ रहे होंगे तो इनकी रचनाओं के बारे में भी पढ़ेंगे। तो राष्ट्रवादी जो हैं उनका एक काम तो मैंने आपको बताया कि औपनिवेशिक उपागम का वो प्रत्युत्तर देंगे। जो भी झूठी निंदा करी गई है, झूठी जो निंदा हुई है, उस झूठी निंदा का क्या करेंगे, ये विरोध करेंगे। पर केवल क्या ये यही करेंगे? क्या इससे राष्ट्रवाद जन्म लेगा? नहीं। इसके अलावा तमाम सारी जो, जो समाजवादी या समाज सुधारक जो जागरूकता है, जागरूकता, उसका प्रचार भी अपने लेखों या तथ्यों के माध्यम से करेंगे। तो इसी से समाज सुधार में जन्म होगा। लेकिन दिक्कत यहां पर यह है कि कई जगहों पर हमको यह देखने को मिलता है, थोड़े से कह सकते हैं कि नुकसान भी हैं राष्ट्रवादी उपागम के, या फिर कुछ माइनस पॉइंट भी हैं। जैसे कि राष्ट्रवादी उपागम जो है उसमें आलोचनात्मक दृष्टि नहीं दिखती है। इसमें आर्थिक, सामाजिक और जो सांस्कृतिक इतिहास है उसकी बहुत ज्यादा उपेक्षा की गई है। इसमें जो सांप्रदायिक या अलग-अलग संप्रदायों की जो, जो इतिहास है उसकी उपेक्षा की गई है। इसमें जनजातियों के जो समुदाय हैं और उनका जो इतिहास है उसकी उपेक्षा की गई है। तो ये राष्ट्रवादी उपागम के माइनस पॉइंट भी हैं जो हमें थोड़े से ध्यान रखने चाहिए। तो I hope कि जो इतने सारे उपागम मैंने आपको बताए, इन उपागमों से आपको ये समझ में आया होगा कि इतिहास जो है एक ही तरीके का इतिहास, एक ही समय का इतिहास, एक दृष्टि से हमें नहीं देखना है, एक दृष्टि से हमें नहीं पढ़ना है। और पिछले दो दिन में, यानी कल का जो मेरा lecture हुआ था और आज का जो lecture हुआ था, इन सब से ओवरऑल आपको एक जानकारी मिल गई होगी कि हमें आगे भारतीय आधुनिक इतिहास जो है वो इसी आधार पर पढ़ना है, पक्षपात रहित होकर के पढ़ना है और उनके स्रोतों का, सोर्सेस का हमें ध्यान रखना है। अब कल वास्तविक रूप में देखा जाए तो जो अगला हमारा जो अध्याय आएगा कल, जो अब जब हम आपके समक्ष होंगे, जिसमें हम आपको यूरोपियों का भारत में आगमन के बारे में बता रहे होंगे, तो वहां से वास्तविक आधुनिक भारतीय इतिहास की शुरुआत आप देखने को मिलेगी आपको। आज तक का जो इतिहास था ये थोड़ा इतिहास की श्रेणी से थोड़ा सा अलग है, ये परिचय था इतिहास का एक तरीके से। और आप समझ सकते हैं कि हम इसको इतना डीपली जो है वो क्यों आपके लिए लेकर के आ रहे हैं, क्योंकि आपके पास न सिर्फ प्रीलिम लगा है और उसके बाद तुरंत prelims आएगा, फिर मेंस आएंगे, आपके लिए मेंस के एग्जाम्स आएंगे, तो बहुत ही कम समय है। और आप जब हिंदी मीडियम के होते हैं तो मुझे मालूम है कि आपको बहुत कम स्रोत मिलते हैं चीज़ों को अच्छी तरीके से पढ़ने के, तो मैं इसीलिए इतनी व्याख्या के साथ पढ़ा रहा हूं। हो सकता है कि आप में से बहुत सारे लोगों को लग रहा हो कि सर ये चीज़ जो चल रही है ये हम हमको समझ में नहीं आ रही है, तो मैं आपको एक सजेशन देना चाहूँगा कि आप इसको रिपीट करके पढ़िए। इसको पढ़ने की थोड़ी सी आदत एक दो बार डालेंगे तो आपको ये lecture समझ में आएगा। जो लोग पहली बार इस lecture को पढ़ रहे हैं, मेरा ऐसा अनुभव है कि जो लोग पहली बार इस lecture को पढ़ रहे हैं, मैं उनकी भावनाओं को समझ सकता हूं कि हो सकता है कि उन्हें ये थोड़ा कम समझ में आया हो, लेकिन उसे ठीक तरीके से समझने के लिए आपको इस lecture को दोहरा करके देखना पड़ेगा। तब आपको एक शब्द से, एक वाक्य से, एक भाव से दूसरे भाव को आप जोड़ पाएंगे, और जब जोड़ पाएंगे तभी आप सही तरीके से इसको समझ पाएंगे। तो आज के इस सेशन में फिलहाल इतना ही, और फिर आपसे मुलाकात होगी आगे अगले सेशन में, और उस सेशन में हम आधुनिक भारत के इतिहास में पढ़ रहे होंगे यूरोपियों के आगमन के बारे में। फिलहाल आज के इस lecture में जो कुछ भी मैंने आपको बताया है और आगे भी जो कुछ आप पढ़ रहे होंगे उसका पीडीएफ जो है आप यहां से डाउनलोड कर सकते हैं, पीडीएफ, ठीक है। लेकिन उसके बावजूद भी मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि आप अपने नोट्स जो है वो खुद बनाएं। Virad Dubey ज़ीरो वन ये हमारा टेलीग्राम है, इस टेलीग्राम पे जाकर के आप हमारे साथ जुड़ करके इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए आज हम अलविदा करते हैं आपसे, फिर मुलाकात करेंगे, और तब तक ले नमस्कार, धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।